Welcome back everyone, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। उम्मीद करते हैं आप बहुत बढ़िया होंगे। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Hyperpigmentation और Dark Spots के बारे में। हम इस टॉपिक पे कई वीडियोस बता चुके हैं, कई वीडियोस बना चुके हैं, जिसमें हमने कई प्रोडक्ट्स आपको बताए जो आप यूज कर सकते हैं, जैसे फेस वॉश हमने बताए, फेस पैक हमने बताए, फेस क्रीम हमने बताए। अब आज की वीडियो कैसे डिफरेंट होने वाली है, ये सारे प्रोडक्ट्स आपने खरीद तो लिए, खरीदना इज द ईजीएस्ट पार्ट. हम आपको बताएंगे कैसे आप ये प्रोडक्ट्स यूज कर सकते हैं ताकि आप इनका मोस्ट ले पाएं। सबसे जरूरी बात जो हम आपको वीडियो आगे बढ़ने से पहले बताना चाहते हैं, जो ब्यूटी है ना वो आपके कॉन्फिडेंस में लाई करती है। अगर आप कॉन्फिडेंट नहीं है ना तो जितना सुंदर चेहरा हो ले वो नहीं दिख सकता। तो सबसे पहली चीज, अपने में कॉन्फिडेंस लाओ कि मैं बहुत ब्यूटीफुल हूं। Self love is the key to happiness. पर इसका ये मतलब नहीं है आप अपनी स्किन पे वर्क नहीं करें। अपनी स्किन पे वर्क करना बहुत ज्यादा जरूरी है, because अगर आप आज छोटे छोटे कंसर्न को इग्नोर करेंगे कल को वो बहुत बड़ा डैमेज कर सकते हैं आपकी स्किन में। तो ये वाली वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक परफेक्ट स्किन केयर रूटीन हम आपके लिए बताएंगे। अगर आप ये रूटीन फॉलो कर लें तो ना सिर्फ ये Hyperpigmentation पे काम करेगी, डार्क स्पॉट पे काम करेगी, बट आपकी स्किन को यूथफुल और शाइनिंग भी रखेगी। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो और आपको बताते हैं easy five step routine for treating hyperpigmentation and dark spots. जो Dark Spots और Pigmentation होते हैं ना, वो मेलानिन के इम्बैलेंस की वजह से आते हैं। मेलानिन एक ऐसा पिगमेंट होता है जो हमारी स्किन को कलर देता है। आपने देखा होगा ऑल अराउंड द वर्ल्ड सबकी स्किन का कलर अलग होता है, उसका रीजन है यही मेलानिन पिगमेंट। जब वो इम्बैलेंस हो जाता है तो हमारी स्किन का कलर अलग हो जाता है, कहीं जगह डार्क कहीं जगह लाइट। पहले आपको बता दें कि क्या फैक्टर्स होते हैं जिसके पीछे मेलानिन इंबैलेंस हो जाता है। सबसे पहले सन एक्सपोजर, सन की डैमेज की वजह से हमारी Pigmentation सबसे ज्यादा होती है। दूसरा एजिंग फैक्टर जिसको हम कंट्रोल नहीं कर सकते। तीसरा हार्मोनल इंबैलेंस, और चौथा हमारे को कोई भी इंजरी हो गई, कोई भी दाना हो गया, आपने उसको पॉप आउट कर दिया तो वो Pigmentation में कन्वर्ट हो जाता है। बट बिल्कुल भी टेंशन लेने वाली बात नहीं है। जो ये आज का रूटीन है इसको फॉलो करो, प्रॉपरली फॉलो करो, एक महीने के लिए आपको खुद डिफरेंस दिखने लग जाएगा अपनी स्किन में। तो चलिए अपना रूटीन आपको बताते हैं, easy five step routine. Step number one, face wash. Face wash आपको दिन में दो बार करना ही करना है। फेस वॉश आपके स्किन से इंप्योरिटीज और डेड स्किन को हटा देता है, आपके पोर्स को प्रॉपरली क्लेंस करता है, मेलानिन को ब्लॉक करता है। वो मेक श्योर करता है कि आपकी जो डार्क स्पॉट है वो आगे बढ़े ही ना। Because देखो, आप फेस पैक वगैरह हर रोज तो लगा नहीं सकते, बट फेस वॉश आप दिन में आराम से दो बार कर सकते हो और आपको दो बार करना ही चाहिए, एक बार सुबह उठने के बाद और सोने से पहले। उसके बाद आपको अपना कोई भी स्किन केयर रूटीन फॉलो करना चाहिए। जो ये फेस वॉश होता है, जब आपके पोर्स क्लीन रहेंगे ना तो उसमें कभी ब्लैकहेड्स इकट्ठे ही नहीं होंगे, एंड हेंस कभी आपके फेस पे Dark Spots ही नहीं होंगे। अब बात आती है कि हमें कौन सा फेस वॉश लेना चाहिए। इस पे हमने प्रॉपरली एक डेडिकेटेड वीडियो बनाई हुई है, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जरूर जाके चेकआउट कर लें। आप एक perfect face wash for pigmentation easily choose कर पाएंगे। Step number two, Follow up with a vitamin C face serum. आपने जैसे ही फेस वॉश करा है उसके बाद आपने लगाना है विटामिन सी फेस सीरम। आपको ये भी ट्वाइस इन अ डे लगाना है। फेस वॉश जब भी करो उसके बाद विटामिन सी सीरम से फॉलो अप आपने करना ही करना है। विटामिन सी जो है ना वो एक ऑलराउंड इंग्रेडिएंट है, वो बेसिकली आपको हर स्किन की समस्या सॉल्व करता है। अगर बात ग्लो की हो गई, एंटी एजिंग की हो गई या हो गई डार्क स्पॉट की, ये तीनों पे ही काम करता है। एक विटामिन सी सीरम हमारे लिए एक जादू से कम नहीं है, बिकॉज हमारी स्किन को स्मूदर भी करता है, हेल्दी भी बनाता है। बहुत से लोगों ने तो क्रीम लगाना ही छोड़ दिया, सिर्फ विटामिन सी सीरम लगाते हैं। इतना लाइट वेट होता है, गर्मियों में इजी टू कैरी होता है और आपकी स्किन में डीपर जाता है। अब बात आती है कौन सा विटामिन सी सीरम हमारे को लेना चाहिए, उसका जवाब भी हम ऑलरेडी दे चुके हैं अपने चैनल पे। हमने ऑलरेडी एक डेडिकेटेड वीडियो बनाई है टॉप 10 विटामिन सी सीरम्स पे, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जरूर जाके चेकआउट कर लें ताकि एक परफेक्ट विटामिन सी सीरम आप चूज कर पाएं। वैसे अगर शॉर्ट में आपको बता जाए, कई अच्छे ब्रांड्स आते हैं, प्लम का आता है, लैक्मे का आता है, गार्नियर का आता है, आप कोई भी ले सकते हैं। बट अगर आप एक बढ़िया वाला चाह रहे हैं, जरूर जाके वीडियो चेकआउट करें डिस्क्रिप्शन में, आप एक बढ़िया वाला vitamin C serum easily choose कर पाएंगे। Step number 3, anti pigmentation face cream. आपने सबसे पहले करना है फेस वॉश, उसके बाद आपने लगाना है फेस सीरम एंड फाइनली उसको फॉलो अप करना है आपने एक एंटी Pigmentation क्रीम के साथ। पपाया क्रीम्स यूजुअली बहुत बढ़िया रहती हैं एंटी Pigmentation की बात करें तो उसके अंदर होता है वाइटनिंग एंजाइम्स जो मेलानिन को ब्लॉक करता है, जो मेन रीजन होता है डार्क स्पॉट्स और Pigmentation का। अब कौन सी वाली लेनी चाहिए, हमने इस पर डेडिकेटेड वीडियो ऑलरेडी बनाई हुई है। वैसे ओशिया की बढ़िया रहती है, लोटस की बढ़िया रहती है, शहनाज हुसैन की बहुत बढ़िया रहती है। बट अगर आप फिर भी डिटेल में वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा, आप वहां जाके देख सकते हैं। एक परफेक्ट क्रीम आप इजीली सेलेक्ट कर पाएंगे फॉर Pigmentation के लिए। आपको एक चीज का ध्यान रखना है, आपने इसको भी ट्वाइस इन अ डे लगाना है, ये नहीं कि सिर्फ एक बार लगाए और हमारे को रिजल्ट मिल जाएगा, दो बार लगाना बहुत जरूरी है। आपको इमीडिएटली फॉलो करना है इसको अपने फेस सीरम के बाद और आपको खुद विजिबल रिजल्ट्स दिखना शुरू हो जाएंगे। Step number 4, shield your skin with a sunscreen. आपको सनस्क्रीन रोज लगानी ही लगानी है। बहुत से लोगों को ये लगता है मैंने जब बाहर जाना है तभी सनस्क्रीन लगानी है, ये बात कुछ हद तक तो सही है, बट आपको एक चीज का ध्यान रखना चाहिए कि जब आप घर में भी रहते हो ना, फेस पे टैनिंग तब भी होती है। ब्लू लाइट ब्लू लाइट जैसे आपके फोन से भी निकलती है, लैपटॉप से भी निकलती है, टीवी से भी निकलती है, उन सबसे भी टैनिंग बहुत ज्यादा होती है। तो अगर आप घर पे भी लगा सकते हैं ना तो बहुत ही बढ़िया है। दूसरी सबसे ज़रूरी बात, एक सही सनस्क्रीन लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सही सनस्क्रीन का ये मतलब है आपको ब्रॉड स्पेक्ट्रम सनस्क्रीन लेनी है, नॉन कोमेडोजेनिक सनस्क्रीन लेनी है। अगर आप ये टर्म्स के बारे में नहीं जानते तो सबसे पहले नॉन कोमेडोजेनिक होता है आपके पोर्स को वो क्लॉग बिल्कुल भी नहीं करेगा, और ब्रॉड स्पेक्ट्रम होता है वो यूवीए और यूवीबी रेज दोनों से प्रोटेक्ट करेगा। तो आप जब भी सनस्क्रीन करें अपने सनस्क्रीन को पलट के जरूर देखें कि उसमें ये दोनों चीजें हैं। और अगर आप फिर भी नहीं चूज कर पाते, हमें डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट करें, हम आपको बताएंगे कौन सी सनस्क्रीन सही रहेगी आपकी स्किन के लिए। आपको जैसे कि मैंने बताया सनस्क्रीन एक एवरीडे प्रोडक्ट है। अगर आप सनस्क्रीन नहीं लगाओगे ना तो मेलाज्मा और Pigmentation एकदम से बूस्टअप हो जाती है, आपकी हल्की फुल्की होगी और आप जब सन में निकलोगे वो एकदम बढ़ जाएगी। तो आपको बिल्कुल ध्यान रखना है, बाहर कदम रखने से पहले सनस्क्रीन लगाना बहुत जरूरी है।
इंडोर भी लगाओ तो बहुत बढ़िया है। अपने स्किन केयर रिजीम के फाइनल स्टेप पे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारी वीडियो यहां तक देख ली है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बिल्कुल भी ना जाएं। वो नोटिफिकेशन बेल भी क्लिक कर लें और उस पर ऑल पे क्लिक कर लें ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे सबसे ज्यादा पहले। हमारे इस चैनल पे आपको डे टू डे लाइफ में हेल्पफुल वीडियो मिलती रहेंगी जो आपकी skin care, hair care, makeup needs को फुलफिल करती रहेंगी। तो चैनल को बिल्कुल ना डिले करें और अभी के अभी कर लें सब्सक्राइब ताकि आप कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो मिस ना कर दें। Finally step number five, exfoliate but gently. आपको हमने डेली का रूटीन तो बता दिया, ये चार स्टेप आपने फॉलो करने ही करने हैं डेली। जो एक्सफोलिएशन है वो आपने once in a week follow करना है और बहुत जेंटली फॉलो करना है। आप ये सोचो कि मैं अच्छे से रगड़ लूं Pigmentation निकल जाएगी, ये बहुत बड़ा मिथ है। हल्के हाथ से आपने रब करना है, सर्कुलर मोशन में आपने मसाज करना है। आप ज्यादा देर तक तो मसाज कर सकते हो बट ओवर आपने नहीं करना, बिकॉज स्किन हमारी बहुत सेंसिटिव होती है, आप अपनी स्किन को उल्टा डैमेज कर सकते हो। आपने कोई भी माइल्ड सा स्क्रब लेना है, क्रीम वाला स्क्रब ले लो, जेल वाला स्क्रब ले लो, बट यूज उसको करना है हफ्ते में सिर्फ एक बार। और आप उसको इमीडिएटली फॉलो कर सकते हो फेस मास्क के साथ, बिकॉज जब आप स्क्रबिंग करते हो ना आपके पोर्स वगैरह खुल जाते हैं, तो फेस पैक काम करता है आपके पोर्स को टाइटन अप करने के लिए ताकि आपका ग्लो बना रहे। अब Pigmentation के लिए कौन सा फेस पैक लेना है इस पे भी हम वीडियो बना चुके हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स जाके चेकआउट कर सकते हो अगर आप एक परफेक्ट फेस पैक चाह रहे हो Pigmentation के लिए। पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि स्क्रबिंग से आपको बेनिफिट क्या मिलता है। जब आप स्क्रबिंग करते हो ना तो आपकी स्किन में डेड स्किन होते हैं जो हमारी स्किन रेगुलरली शेड करती है, तो जो एक स्क्रब होता है उन सेल्स को हटा देता है ताकि जो नए सेल्स बने और आपके स्किन पे प्रॉपर्ली ग्लो आए और Pigmentation बिल्कुल रिमूव हो जाए। एंड अगेन जो आप फेस पैक लगाते हो वो टैनिंग हटाने का भी काम करता है, स्किन टोन को इवन भी करता है और साथ साथ मेलेनिन को ब्लॉक करने का भी काम करता है। ये था एक easy five step routine for treating pigmentation and dark spot. इससे इजी रूटीन मुझे नहीं लगता आपको मिल पाएगा। ये आप आराम से फॉलो भी कर पाओगे और इससे कोई आपकी स्किन को नुकसान भी नहीं होगा। ये एक डेली का रूटीन है और जैसे कि मैंने ऑलरेडी बताया, सिर्फ Pigmentation पे काम नहीं करेगा, आपकी स्किन को यूथफुल और ग्लोइंग भी रखेगा। सबसे जरूरी बात जो आपको पता होनी चाहिए, Pigmentation एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम है। Pigmentation मोर देन 50% लोगों को है दुनिया में अगर हम बात करें तो। आपको बिल्कुल टेंशन लेने वाली बात नहीं, आप बिल्कुल अकेले नहीं हो। बस एक परफेक्ट सा स्किन केयर रूटीन फॉलो करो और Pigmentation बिल्कुल दूर हो जाएगी। हमने जो आपको रूटीन बताया है ना, हमने बोला डे में भी फॉलो करना है, नाइट में भी फॉलो करना है। उसका रीजन मैं आपको बता देता हूँ ऐसा क्यों है। जो डे का टाइम होता है ना वो बहुत हमारी स्किन के लिए स्ट्रेसफुल होता है, बिकॉज आप बाहर भी निकलते हो, पॉल्यूशन भी होता है, डेड स्किन भी होता है, तो वो आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करके रखता है। और जो रात का रूटीन होता है ना वो एक हीलिंग प्रोसेस होता है, जो दिन भर में डैमेज हुआ है वो हीलिंग करने का काम करता है बाकी रूटीन। तो आपने डे में भी फॉलो करना है, नाइट में भी फॉलो करना है। अगर आप कोई भी प्रोडक्ट के लिए कंफ्यूज हैं, हमारे को आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे, हम एक एक चीज में आपकी हेल्प करेंगे और पूरा रूटीन बनाने में भी आपकी हेल्प करेंगे। वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। हम आपसे मिलेंगे बहुत जल्दी अगली वीडियो में। Until next time, this is your host Rohit Sachdeva, good bye.